Welcome to ROSHI HAYAT kitchen. अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज हम बनाएंगे Chicken Lazeez recipe, जिससे कि आपको नाम से ही लग रहा होगा कि ये लजीज है, तो वाकई ये बेहद लजीज है। बनाने में भी बहुत आसान है और खाने में बेहद टेस्टी है। बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है ये। तो चलिए बिना देरी के इसे Chicken Lazeez को बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो Chicken Lazeez बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 750 ग्राम Chicken लिया है। इसको बहुत ही अच्छे से वॉश कर लिया और उसके बाद में इसको, अ, अच्छे से सुखा लिया। इसके अंदर कोई भी पानी नहीं है। अब इसको हम मैरिनेट करेंगे। तो मैंने यहाँ पर आधा कप दही का यूज़ किया है। यहाँ पर मैंने फ्रेश दही यूज़ की है और इसको अच्छे से बीट कर लिया है। और इसमें डालेंगे कुछ पाउडर मसाले, जिसमें लिया है एक बड़ा चम्मच नमक का लिया है, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर लिया है, एक बड़ा चम्मच लेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, दो चम्मच लेंगे धनिया पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच लेंगे हल्दी पाउडर और एक चम्मच लेंगे हम ज़ीरा पाउडर। नमक और मिर्च को आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं और कश्मीरी मिर्च अगर आपके पास है तो आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिए। इसके डालने से कलर बहुत अच्छा आता है, लेकिन अगर आपके पास आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, ऐसा कोई मसला नहीं है। लेकिन जब आप इसे डालेंगे तो बस थोड़ा सा ये कलर के लिए डाली जाती है। और इसको हम हाथों से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मेक श्योर आपके हाथ अच्छे से वॉश होने चाहिए और इसको इस तरह से मिक्स कीजिए कि Chicken के हर पीस के ऊपर मैरिनेशन का जो सामान है वो अच्छे से लग जाए। और इसको हम मैरिनेट करने के लिए रख देंगे तकरीबन 30 मिनट के लिए। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको ज़्यादा वक्त के लिए भी रख सकते हैं और कम टाइम है तो इसको मैरिनेट करके फटाफट भी बना सकते हैं। तो जब तक कि मैरिनेट होता है हम कुछ और तैयारियाँ कर लेते हैं, जिसमें मैंने यहाँ पर लिया है दो medium साइज़ की प्याज ली है, जिसको इस तरह से मैंने स्लाइस में कट कर लिया है। दो हरी मिर्ची लेंगे, दो इंच अदरक का टुकड़ा लेंगे हम और आठ मैंने तक लहसुन लिया है। और इसको अभी हमें बॉईल करना है तो मैंने एक सॉसपैन ले लिया है और इसमें डाल देंगे हम आधा कप पानी को। और पानी के साथ ही इसमें डाल देंगे जो हमने, अ, सामान अभी कट करके रखा था ना, प्याज हरी मिर्च वगैरह, वो सब हम इसमें डाल देंगे। और इसे करेंगे हम बॉईल। फ्लेम हम रखेंगे medium टू हाई के बीच में और इसे एक बॉईल आने देंगे। अब फ्लेम को हम कर देंगे medium टू लो पर और इसे इस इतना हमें कुक करना है कि प्याज हमारी थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए, थोड़ी ट्रांसपेरेंट सी हो जाए और ये सॉफ्ट हो जानी चाहिए प्याज हमारी, और जो पानी हमने डाला है वो ड्राई हो जाए। तो ये देखिए प्याज हमारी अच्छे से सॉफ्ट हो गई है, पानी जो हमने डाला था वो भी ड्राई हो गया है। अब हम कर देंगे फ्लेम को ऑफ और इसे ठंडा करने के बाद में इसका पेस्ट बना लेंगे। तो अब यहाँ पर लिया हमने आधा कप ऑयल ले लिया है, इसको थोड़ा सा हम गरम करेंगे और इसमें हम डालेंगे एक तेज़पत्ता हम डाल देंगे, तीन हरी इलायची डालेंगे, चार डालेंगे लौंगें, एक डालेंगे काली इलायची, दो छोटे पीस मैंने लिए हैं दालचीनी के लिए हैं और आधा छोटा चम्मच हम लेंगे यहाँ पर काली मिर्चें। इन सबको हम डाल देंगे ऑयल में। इन खड़े मसालों के डालने से इसका फ्लेवर बहुत ही ज़बरदस्त आता है और इसको हम कुछ देर के लिए सौते कर लेंगे जिस, जितने जिससे कि इस मसालों का फ्लेवर जो है वो ऑयल में रिलीज़ हो जाए। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने प्याज वगैरह का पेस्ट बनाया था ना, वो सारा पेस्ट इसमें हम डाल देंगे। देखिए, और इसको इस तरह से मिक्स कर लेंगे। हमें इसको भूनना है, बहुत अच्छे से भूनना है। फ्लेम हम मीडियम टू हाई के बीच में रखेंगे और इसको लगातार चलाते हुए हम भून लेंगे। बस इस बात का ध्यान रखिए क्योंकि इसमें से थोड़े से छींटे से निकलते हैं तो बे केयरफुल होके इसको भूनिए आप। आप चाहें तो इसकी लिड लगा के भी इसको भून सकते हैं, बीच बीच में इसको इस तरह से चलाते रहिए। और देखिए इसका पानी जितना भी था प्याज का वो सारा ड्राई हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए थे मैंने, जिसको इस तरह से इसका पेस्ट बना लिया है। और इस टमाटर के पेस्ट को भी हम अच्छे से भून लेंगे। और देखिए इसको भी हमें इतना भूनना है कि जो ऑयल हमने इसमें डाला था वो थोड़ा सरफेस पे आ जाए और टमाटर और जो भी मसा इसके अंदर हमने प्याज वगैरह ली है वो बहुत अच्छे से भुन जाए। और ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई हैं। जितना भी टमाटर वगैरह में पानी था वो सारा ड्राई हो गया है। आप चाहें तो इस स्टेज पर इसको एक दो एक दो मिनट के लिए और भून सकते हैं। अब इसमें हम डाल देंगे जो हमने Chicken मैरिनेट करके रखा था ना, वो सारा Chicken इसमें हम डाल देंगे और Chicken को मसाले में कर लेंगे हम अच्छे से मिक्स। ये देखिए सारी चीज़ें में इसमें अच्छे से मिक्स हो गई हैं और अब हमें Chicken को भी भूनना है, जिसे Chicken के अंदर जो भी रॉ स्मेल होती है और हमने इसमें कुछ मसाले भी डाले थे उसकी भी रॉ स्मेल होती है, तो वो सारा जो भी इतनी इसकी रॉ स्मेल है, कच्चापन है, वो सारा इसमें ख़त्म हो जाना चाहिए। तो फ्लेम को हम रखेंगे मीडियम टू हाई के बीच में और इसको भून लेंगे तकरीबन पाँच मिनट के लिए। और देखिए पाँच मिनट कंप्लीट हो चुके हैं। ऑयल हमने इसमें जितना भी डाला था वो सारा इस मसाले ने रिलीज़ कर दिया है, सारा सरफेस पे आ गया है ऑयल और ये Chicken वगैरह हमारा बहुत अच्छे से भुन गया है। जितनी भी इसमें रॉ स्मेल थी वो सारी ख़त्म हो गई है, लेकिन Chicken अभी हमारा गला नहीं है तो इसको हमें अच्छे से टेंडर करना है। तो उसके लिए हम यहाँ पर डालेंगे पानी। तो मैंने यहाँ पर आधा कप पानी का यूज़ किया है। और देखिए पानी डालने के बाद में इसको हम एक मिक्स करेंगे।
और देखिए, इसमें एक बॉयल भी आने लगा है। इसका मतलब पानी जो इसमें हमने डाला था वो अच्छे से पकने लगा है। अब हम कर देंगे फ्लेम को बिल्कुल लो, medium टू लो के बीच में, क्योंकि हमें Chicken को टेंडर होने तक पकाना है। और इसको कर देंगे कवर और इसके बाद में इसे रख देंगे 10 मिनट के लिए, क्योंकि Chicken बहुत ही जल्दी गल जाता है। लेकिन अगर आपको महसूस हो कि Chicken अभी गला नहीं है तो आप इसको थोड़ी देर के लिए और रख सकते हैं। और ये देखिए 10 मिनट के बाद में मैंने इसकी लिड हटाई तो Chicken हमारा अच्छे से गल चुका है और ऑयल जितना भी था वो सारा दोबारा से सरफेस पे आ गया है और उसमें हमने जितना भी पानी डाला था वो सारा ड्राई हो गया है। अब इसमें हम डालेंगे आधा छोटा चम्मच हम डालेंगे गरम मसाला पाउडर, इसको भी मिक्स कर देंगे हम। और देखिए गरम मसाला इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है। अभी हम इसको थोड़ा सा हम और भून लेंगे तकरीबन एक मिनट के लिए। लेकिन और ये देखिए सारा पानी जितना भी था सारा का सारा ड्राई हो गया है और ये मसाला हमारा बहुत ज़्यादा थिक हो गया है, ग्रेवी बहुत थिक हो गई है। अब इस स्टेज पे इसको थोड़ा सी कंसिस्टेंसी को एडजस्ट करने के लिए मैं यहाँ पर डालूंगी 3/4 cup के करीब पानी का यूज़ करेंगे। लेकिन अगर आप चाहें तो इसको इसी तरह से भी सर्व कर सकते हैं अगर आपको थोड़ी सी थिक ग्रेवी पसंद है। लेकिन मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसकी ग्रेवी को, जो ग्रेवी की जो कंसिस्टेंसी है उसको एडजस्ट करूँगी। तो देखिए मैं पानी मैंने इसमें डाल दिया। अगर आपको चाहें तो आप इसमें थोड़ा सा ज़्यादा पानी का भी यूज़ कर सकते हैं अगर आप इसकी ग्रेवी को थोड़ा सा और पतला चाहते हैं। और इसको कवर करके रख देंगे हम तकरीबन 2 मिनट के लिए, बिल्कुल medium टू लो फ्लेम पे, जिससे पानी भी जो हमने डाला था वो अच्छे से पक जाए इसमें। और देखिए इसके बाद 2 मिनट के बाद में हमने इसकी लिड हटाई तो आपने देखा इसका पानी बहुत अच्छे से पकने लगा है, ग्रेवी बिल्कुल तैयार हो गई है और इसमें ऑयल जितना भी था वो दोबारा से सरफेस पे आ गया है। अब इस पर हम डाल देंगे हरा धनिया। हरा धनिया डालने से इसकी खुशबू बहुत ही ज़बरदस्त आती है। और इसको भी एक मिक्स करेंगे हम। अब हम इसको कवर करके रख देंगे सिर्फ 2 मिनट के लिए। फ्लेम को कर देंगे ऑफ, जैसे हरे धनिया की जो खुशबू है वो Chicken में अच्छे से मिक्स हो जाए। और 2 मिनट के बाद इसको करेंगे हम सर्व। तो देखिए मैंने इसको सर्व कर दिया है। तो जैसे कि इसका नाम है Chicken Lazeez, ये देखने में भी कितना ज़बरदस्त लग रहा है। देखिए मैं आपको इसको पास से दिखाती हूँ कितनी ज़बरदस्त ये रेसिपी है और बनाना तो कोई मुश्किल नहीं है, बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाती है और खाने में बेहद टेस्टी है। तो मैं इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मेरी वीडियो आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो के नीचे जो थम्स अप का बटन है उस पर क्लिक कीजिए। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो साथ वाला रेड बटन दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए।
और ऐसी अच्छी अच्छी और रेसिपी देखने के लिए मेरे channel QuickRecipeWithRoshi को भी सब्सक्राइब कीजिए। अपने एक्सपीरियंस कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें। दुआओं में याद रखें। Thank you for watching my video. अल्लाह हाफिज़।